नमस्कार, हिमाचल प्रदेश आज के मुख्य समाचारों में आप सभी का स्वागत है। चैनल पर अगर आप नहीं तो हिमाचल की हर ताज़ा बड़ी खबर पाने के लिए कृपया करके अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। हिमाचल प्रदेश के जिला चंबा में चौदह अक्टूबर तक धारा 144 लागू रहेगी और धारा 144 के अंतर्गत जिले में जो सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वाले और असामाजिक तत्वों की पहचान करने और साथ में जो प्रवासी मजदूर बाहर से आएंगे उनका पंजीकरण करना जो है वो आवश्यक हो जाएगा। बिना किसी पंजीकरण के अगर कोई धार्मिक स्थान पर या फिर पूजा स्थलों, परिसरों या फिर ऐसे किसी जो संस्थान है वहाँ पर घूमता हुआ दिखाई दिया तो जो भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अट्ठासी है उसके तहत कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ये बड़े आदेश जो है वो जिला दंडाधिकारी द्वारा जारी किए गए हैं। वहीं हिमाचल प्रदेश में तेरह अक्टूबर के बाद कभी भी आचार संहिता लग सकती है। ऐसे में बताते चले कि विभिन्न भर्तियों पर पेच फंसने के आसार यहाँ पे बताए जा रहे हैं, जिसमें जो JBT की बैच वाइज भर्ती है उस पर भी संशय बना हुआ है। हालांकि आज जो है वो शिक्षा विभाग द्वारा इस भर्ती पर कानूनी राय ली जाएगी, परंतु प्रशिक्षकों में ये डर है कि आचार संहिता से पहले प्रक्रिया होना अब संभव नहीं बचा है। फायर कर्मियों को जो है वो कैबिनेट से उम्मीद है, क्योंकि 11 अक्टूबर को जो है वो अंतिम Cabinet Meeting होने वाली है। इसमें जो वेतन विसंगति है उस पर हल होने की पूरी आस बनी हुई है। हालांकि ये देखना होगा कि जो अंतिम Cabinet Meeting है उसमें कौन-कौन से वर्गों को जो यहाँ पे तोहफा मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा दिया जाएगा, क्योंकि OPS बहाली पर साफ-साफ मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा है कि फिलहाल हिमाचल प्रदेश में OPS की बहाली करना संभव नहीं है, क्योंकि हिमाचल प्रदेश की आर्थिक स्थिति जो है ऐसी नहीं है कि OPS बहाली की जा सके। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि OPS बहाली पर जो है वो किसी भी पार्टी के झांसे में कर्मचारी न आए। अब आपकी इस पर क्या राय है हमें जरूर बताइएगा, क्योंकि प्रतिभा सिंह का कहना है, जो प्रदेशाध्यक्ष हैं कांग्रेस की, उनका कहना है कि कर्मचारी बेफिक्र रहें, ओल्ड पेंशन जो है वो कांग्रेस द्वारा ही दी जाएगी। वहीं दूसरी तरफ टीपी जो जिसे हम टीचिंग प्रैक्टिस कर, करते हैं उनकी जो है यहाँ पे जांच होगी। स्कूलों में जो है ज़्यादा बीएड प्रशिक्षु भेजने की शिकायतें जो है वो शिक्षा विभाग को मिली है। ऐसे में यूजीसी के नियमों की अवहेलना ये मानी जा रही है और अब, अब टीचिंग प्रैक्टिस की जो है वो जाँच भी की जाएगी। तो 11 अक्टूबर की जो यहाँ पे Cabinet Meeting होने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाली है और 13 अक्टूबर के बाद जो है कभी भी यहाँ पे घोषणा हो सकती है। तो ऐसे में ये देखना होगा कि क्या कुछ यहाँ पे महत्वपूर्ण मुद्दों पर बड़े फैसले हो सकते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं अगली खबर में। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।